हम लोगों ने अभी स्थितिज ऊर्जा के टर्म में कुछ पहले फार्मूले देखे, किस तरीके से फार्मूले हैं, U equal minus P into E, और इस फार्मूले में किस तरीके से वैद्युत द्विध्रुव के फार्मूले को इसमें ऐड किया गया, आपने वो भी देखा कि जो है यहाँ पर आया था पी पी बराबर टू क्यू एल, उसके बाद कैसे इसे हल किया गया बेहद आसान ढंग से, आप लोगों ने ये देखा। इसके बाद एक और है, और क्वेश्चन देखते हैं कि आखिर कैसे इसको हल किया गया है। ठीक है, सारे क्वेश्चन को बारी बारी से क्रम से हम लोग पढ़ते चलेंगे और अपने न्यूमेरिकल की समस्या को बहुत अच्छे ढंग से सॉल्व करते हुए चलेंगे। हमारा उद्देश्य सिर्फ इतना है कि बोर्ड एग्जाम में किसी विद्यार्थी का नंबर ख़राब ना आने पाए। जो ग्रामीण छात्र, जो ग्रामीण क्षेत्र के हैं, जो शहरी क्षेत्र के हैं, जिनको फीस देने में समस्या है विद्यार्थियों को, उनको कोचिंग करने की भी कोई आवश्यकता नहीं। आराम से हमारे चैनल को देखें, फिजिक्स एकदम आसान भाषा में तैयार हो जाएगी। और आपको सही समझ में आए तो देखिए, इसमें और भी टीचर्स हैं, उनके बड़े अच्छे अच्छे वीडियो हैं, उसको भी देखते रहिए आप लोग और देखिए, सब्सक्राइब करिए, तब मज़ा आए, तब तो पढ़ाने का मज़ा ही बदल जाए पूरी तरीके से। लेकिन आप लोग क्या है कि आप लोग देख तो लेते हैं लेकिन कमेंट कुछ नहीं करते हैं। अब शिक्षा के क्षेत्र की बात है इसलिए कमेंट नहीं करेंगे। अगर कोई गाना होता, डांस होता, मूवी होती तब करते। हम चाहते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में भी थोड़ा सा आप अपना उत्साह दिखाइए और थोड़ा सा हम लोगों को भी प्रोत्साहित करिए, अच्छा लगे, थोड़ा सा मनोबल बढ़े ना। इतना तो आप लोग करना चाहिए। अगर इंसान रात दिन लगा है आपको आगे बढ़ाने में, आपके भाई को, आपकी बहन को, आपके परिवार में जो भी मेंबर हैं पढ़ करके आगे बढ़ें, अगर इसके लिए हम लगे हुए हैं तो आपको हमारा सहयोग निस्संदेह करना चाहिए। चलिए देखते हैं। खैर आप नहीं बदलेंगे क्योंकि आप लोग कुछ विद्यार्थी हैं जो बहुत बढ़िया रिस्पांस देते हैं, बहुत अच्छा लगता है। हम चाहते हैं आप लोगों में परिवर्तन हो, आप लोग भी थोड़ा कमेंट्स वगैरह करते हैं ना, मज़ा आता है। पढ़ने पढ़ाने का मज़ा ही अलग हो जाता है तब, ठीक है, एक नया उत्साह रहता है पढ़ाने का तब। देखिए अब ऐसे न्यूमेरिकल्स को आप बुक में देखेंगे इस तरीके से नहीं सॉल्व किया, डायरेक्ट रखा है सॉल्व कर दिया है। गाइड में भी देखेंगे वहाँ भी नहीं मिलेगा ऐसे। तो हम चाहते हैं कि आपको अच्छे ढंग से पढ़ाया जाए और हमें एक एक चीज़ को आपको बता रहे हैं, कोई समस्या नहीं है आपको, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या है इसमें।
क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, कह रहा है वैद्युत स्थैतिक क्षेत्र, क्या दिया हुआ है? वैद्युत स्थैतिक क्षेत्र कैपिटल ए वेक्टर इक्वल आपको दिया है two i cap plus four j cap plus seven k cap में आगे क्या दिया है, में रखने पर रखने पर पृष्ठ capital A vector equal ten J cap से होकर कितना वैद्युत फ्लक्स, कितना वैद्युत फ्लक्स बाहर आएगा। क्वेश्चन को सॉल्व करने की सबसे आसान ट्रिक ये है कि आप सबसे पहले ये देखें कि आपको दिया क्या क्या है। पेन कॉपी उठाएँ, आप क्वेश्चन को सीधा पहले देखें, एक बार पढ़ें अच्छे से, फिर उसके बाद दोबारा पढ़ें। पढ़ने के बाद फिर देखें कि आपको क्या दिया हुआ है, जो जो दिया है वो वो लिख लीजिए। फिर आप देखिए कि आपसे पूछ क्या रहा है, आप उस पर क्वेश्चन मार्क लगाइए। फिर आप देखिए कि डायरेक्ट निकल पाएगा या नहीं। डायरेक्ट अगर सॉल्व हो पा रही है अगर इसकी वैल्यू तब तो ठीक है, अगर डायरेक्ट नहीं सॉल्व हो पा रही तो आप लोग क्या करेंगे कि आप देखें कि इससे रिलेटेड कोई फार्मूला है क्या, इससे संबंधित और कोई फार्मूला हमने पढ़ा है जो इसके साथ जुड़ा हुआ हो, तो आप उसे लिखें, उसमें मान रख के ट्राई करें, तब जा कर के आता है। कई बार डायरेक्ट नहीं आता है, ठीक है, और इंटर सेकेंड ईयर में है तो इतना आसान न्यूमेरिकल तो रखता नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए हम आपको धीरे धीरे पहले आसान, फिर थोड़ा कठिन, फिर और कठिन, इस तरीके से जितने भी हैं सब बता करके एकदम उसको आसान कर देंगे, आपके लिए कुछ भी कठिन रह ही नहीं जाएगा, ठीक है। बस आवश्यकता है तो धैर्य बनाइए और लगातार एक एक वीडियो को बारी बारी से अच्छे समझिए, एकदम रट जाएगी इंटर सेकेंड ईयर की मैथ, ठीक है। फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर तो आपको हम रटा ही देंगे, ठीक। चलिए देखिए कैसे, चलिए बात करते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन।
प्रश्नानुसार आपको वैद्युत क्षेत्र कितना दिया हुआ है, यह हल करने चल रहे हैं यहाँ से, ये हल है। कई बार लड़के समझ ही नहीं पाते हैं हल कहाँ से है। वैद्युत क्षेत्र capital E equal to I cap four J cap plus seven K cap, ये आपको दिया हुआ है। और आपको क्या दिया है, और आपको दिया हुआ है A vector equal ten J cap. ठीक, आपसे पूछ रहा है कितना फ्लक्स गुजरेगा। फ्लक्स का मतलब क्या है कि आपसे पूछा है फाई ई, और फाई ई से संबंधित आपको फार्मूला हमने बताया हुआ है। आप सिर्फ क्या करिए, उसी फार्मूले पे इसे रख दीजिए। फार्मूला क्या होता है, phi E equal E vector dot A vector. अब आप क्या करेंगे, मैं यहाँ से फाई ई की वैल्यू जब आपको ज्ञात करना है तो आप ई के प्लेस पर क्या करेंगे, लिखेंगे two I cap plus four J cap plus seven K cap. ठीक, उसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ से आपको पता है ये वैल्यू यहाँ पर जो दिया हुआ है ए, ए के प्लेस पर कितना लिखेंगे, तो लिखेंगे टेन जे। ये देखिए ए की वैल्यू रख दी, ए की वैल्यू रख दी। अब आप एक चीज़ याद रखिएगा, जैसे इसे अच्छे से हल करना है तो आप जैसे टेन जे दिया है तो आपको आई की वैल्यू तो दिया नहीं, तो आप जीरो आई लिख लें प्लस जीरो ये टेन जे हो गया और जीरो के लिख लें, ऐसे करके लिख लिया करिए, इससे आपको काफ़ी आसानी हो जाएगी। देखिए लिखा आपका वही है, टेन जे जैसे पहले लिखा था अब भी वही लिखा है, थोड़ा सा क्या हो जाएगा इससे आपको थोड़ा सा, अ, सरलता हो जाएगी करने में, तो इसको हम ऐसे लिख दे रहे हैं। देखिए zero I plus ten J plus zero K, इस तरीके से जब लिखेंगे तो फाई ई इक्वल क्या हो जाएगा, टू आई का जीरो में जब टू का जीरो मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो हो जाएगा, और यहाँ फोर का जब टेन में करेंगे तो टेन का जैसे ही फोर में करेंगे फोर्टी हो जाएगा, और विद्यार्थियों जे का जे में जब मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हो जाएगा, और यहाँ सेवन का जब जीरो में करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा। इस तरीके से हमारा उत्तर क्या आ जाता है, तो फाई ई बराबर कितना आ गया हमारा आंसर फोर्टी। अब बताइए क्या कठिन है, और कठिन है तो कहाँ से आपको कठिन लग रहा है, हमें बताएं भी तो कि सर हमें न्यूमेरिकल यहाँ से कठिन लगता है, तो हम उसको देखें। 2017 में आया था ये बोर्ड एग्जाम, 2017 में यूपी बोर्ड में इसे पूछा गया था, तो आप लोग देख लीजिए कहाँ से कठिन है।
आपसे कह रहा है वैद्युत स्थैतिक क्षेत्र capital E vector equal to I cap plus four J cap plus seven K cap में रखने पर पृष्ठ ए वेक्टर इक्वल टेन जैसे होकर कितना वैद्युत फ्लक्स बाहर आएगा। तो वैद्युत फ्लक्स आपको अगर ज्ञात करना है तो आप लोग क्या करेंगे, आपके समक्ष एक फार्मूला होता है phi E equal E A. ऐसा करने के लिए आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले ज़रूरी है आपको कि ई और ए का मान पता रहे, और जैसे मान पता हो आप रख दीजिए, तुरंत आंसर ले लीजिए, कहीं से कठिन नहीं है। ऐसे ही हम लोग सारे न्यूमेरिकल बारी बारी से पढ़ते रहेंगे, ठीक। चलिए अब हम लोग अगला न्यूमेरिकल देखते हैं, अगला कैसे सॉल्व किया जाएगा। थोड़ा बड़े क्वेश्चन की तरफ धीरे धीरे अग्रसर हो रहे हैं हम लोग। ये आई कैप जे कैप का मल्टीपल मल्टीपल करना सीखे हैं कि नहीं आप लोग, देख लीजिए एक बार थोड़ा सा। जैसे अगर आ गया आई कैप जे कैप के संदर्भ में, मान लीजिए ऐसे और भी सवाल आ सकते हैं कि आपको दे दे कि E vector equal three I cap plus four J cap minus eight K cap, ऐसे करके दे दे। और आपको क्या दे सकता है, A vector equal to I cap plus nine J cap plus five K cap, ऐसे करके दे सकता है। और कह दे तो बताओ कि फाई ई क्या होगा। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन से एक नंबर माने की संभावना रखते हैं। तो आप क्या करोगे, आपको पता है फाई ई इक्वल क्या होता है, A vector dot A vector हो जाएगा यहाँ से ये। फिर क्या करेंगे हम लोग यहाँ से, तो फाई ई इक्वल क्या हो जाएगा हमारा, ई की जगह पर कितना लिखेंगे, three I plus four J minus eight K हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद ये तो हो गया कितना, ई की जगह पर, अब ए के प्लेस पर कितना लिखोगे, two I plus nine J plus five K. और जब इसको भी रख लोगे आप तो फाई ई इक्वल कितना हो जाएगा, अब देखिए आई वाले का आई वाले मल्टीप्लाई होगा और जे वाले का जे वाले मल्टीप्लाई होगा और के वाले का के वाले मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ से तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः, और क्या हो जाएगा, नौ चौके कितना हो जाएगा, छत्तीस, और आठ पंचे कितना हो जाएगा, चालीस। तो यहाँ से देखिए फाई ई इक्वल क्या हो जाएगा, छत्तीस छः बयालीस माइनस चालीस बराबर फाई ई बराबर कितना हो जाएगा, दो मात्रा का आप लिख सकते हैं इसका। समझ आई बात किस तरीके से हल करना है। अब इसी को लैंग्वेज में भी दे सकता है कि वैद्युत क्षेत्र इतना है, ठीक है, और आपको दे सकता है क्षेत्रफल इतना है तो वैद्युत फ्लक्स की गणना कीजिए। तो यहाँ से आप क्या करेंगे, सीधा देखेंगे क्या क्या आपको पता है। आपको जो जो वैल्यू पता है तुरंत रखिए और आई वाले का आई वाले में गुणा कराइए और जे वाले का जे वाले में गुणा कराइए और के वाले का के वाले में गुणा कराइए। ठीक, आसानी से हल हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से इसे हल करना रहता है, कठिन नहीं है बिल्कुल भी। अब आप क्या करेंगे देख लीजिए, वो भी एक क्वेश्चन दिया है आपके बुक में, क्वेश्चन दिया है कि थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, शुरुआत करने चल रहे हैं, देखिएगा। कह रहा पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं किसी निश्चित आयतन के क्षेत्रफल के भीतर जा रही हैं। क्या कह रहा है, पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं किसी निश्चित आयतन के क्षेत्रफल के भीतर जा रही हैं। ठीक है, अगर आप लोग कहें तो इसको लिखा दें, नहीं आप लोग कहें तो डायरेक्ट ही इसे सॉल्व करा दें, हम बोलते जाएं आप लोग लिखते जाइए। पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं, पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं किसी निश्चित आयतन के, किसी निश्चित आयतन के क्षेत्र के भीतर जा रही हैं तथा पच्चीस सौ फ्लक्स रेखाएं उस क्षेत्र से बाहर निकल रही हैं। तो पूछ रहा है उस क्षेत्र के भीतर कितना आवेश है। ये भी दो हज़ार सत्रह में आया हुआ क्वेश्चन है और रिपीट होने की पूर्ण संभावना रहती है। ठीक है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे। और सॉल्व कैसे करेंगे, आपसे क्या कह रहा है कि पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं जा रही हैं और पच्चीस सौ फ्लक्स रेखाएं आ रही हैं, तो क्षेत्र से बाहर निकलने वाला कुल वैद्युत फ्लक्स बचता कितना है। तो कुल अगर आप देखें तो आप यहाँ से फाई ए निकाल सकते हैं, लेकिन चलिए हम लिखा देते हैं आप लोग को। पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं कितना, पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं किसी निश्चित आयतन से क्या हो रही है, किसी निश्चित आयतन के क्षेत्र के भीतर क्षेत्र के भीतर जा रही है, ठीक है, तथा 2500 फ्लक्स रेखाएं 2500 फ्लक्स रेखाएं उस क्षेत्र से क्या कर रही हैं, उस क्षेत्र से बाहर निकल रही हैं। तो आपसे क्या पूछ रहा है, आपसे कह रहा है उस क्षेत्र से, उस क्षेत्र के भीतर कितना आवेश है, उस क्षेत्र के भीतर कितना आवेश है। ठीक, अब आप क्वेश्चन देखिए, एक बार पढ़ लीजिए इसे कि आखिर क्वेश्चन में क्या दिया है और क्या पूछ रहा है। अगर आप पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं किसी निश्चित आयतन के क्षेत्र के भीतर जा रही हैं तथा पच्चीस सौ फ्लक्स रेखाएं उस क्षेत्र से बाहर निकल रही हैं, उस क्षेत्र के भीतर कितना आवेश है। पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है उस क्षेत्र के भीतर कितना आवेश है। अब क्षेत्र के भीतर अगर आवेश की बात कर रहा है तो आवेश का मतलब आपसे क्या जानना चाह रहा है वो, आवेश का मतलब वो आपसे जानना चाह रहा है कि इसमें Q कितना है। अब Q का मान ज्ञात करना है, Q से पहले आपको निपटना पड़ेगा इस फ्लक्स के फ्लक्स से कि आखिर ये फ्लक्स क्या कहना चाह रहा है। तो फ्लक्स को भी देख लेते हैं। तो फ्लक्स जब निकालोगे आप लोग तो क्या करोगे, फाई इक्वल कह रहा पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं किसी निश्चित आयतन के क्षेत्र के भीतर जा रही हैं और पच्चीस सौ बाहर आ जा रही हैं, ठीक है। तो पच्चीस सौ जो बाहर आ रहे हैं उसको लिख लीजिए और जो जा रहे हैं उसको लिख लीजिए और फिर माइनस करके आप बताइए कि फाई ई बराबर कितना आ रहा है। ठीक, इस तरीके से पहले आपने इसको लिखा, फिर आप गॉस की प्रमेय जानते हैं, गॉस की प्रमेय पढ़े हुए हैं, ये हल बता रहे हैं आपको, थोड़ा ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को। आपको करना क्या है कि पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं किसी निश्चित आयतन के क्षेत्र के भीतर जा रही हैं और पच्चीस सौ फ्लक्स रेखाएं उस क्षेत्र से बाहर निकल रही हैं। कह रहा है उस क्षेत्र के भीतर कितना आवेश है, आपको आवेश पता करना है तो आप क्या करेंगे, फाई ए इक्वल जितना आवेश बाहर निकल रहा है वो लिखेंगे, फ्लक्स रेखाएं जितनी बाहर निकल रही हैं वो लिखिए और जितनी अंदर प्रवेश कर रहे हैं उसको लिख लीजिए माइनस करके। फिर आप क्या करिए, इसका निष्कर्ष लिखिए दो हज़ार आता। गॉस की प्रमेय क्या होती है, पढ़ें आप लोग, पढ़ाएं हम गॉस की प्रमेय।
गास की प्रमेय होती है phi equal Q upon epsilon naught, ये हो गई गास की प्रमेय। अब यहाँ से एकदम आसान हो गया ये। क्यों आसान हो गया? क्योंकि आपको अब क्या पता करना है, आपको पता करना है क्यू, और जब क्यू आपको पता करना है तो आप क्या करेंगे, फाई ई और एप्सिलॉन not का क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई, और जैसे ही आप करेंगे मल्टीप्लाई तुरंत आंसर आ जाएगा। और हमने इस क्वेश्चन में लिखा नहीं, बाकी आपको दिया है एप्सिलॉन not की वैल्यू आपको दिया रहेगा एग्जाम में, ठीक है, इसके लिए आप परेशान मत होइएगा। इसमें एप्सिलॉन not की वैल्यू दिया है eight point nine into ten to power minus nineteen coulomb square पर न्यूटन मीटर स्क्वायर, ठीक है। चलिए देख लेते हैं आगे क्या होगा। क्यू निकालिए, क्यू निकालते समय क्या होगा, ये फाई ई है और ये क्या है, एप्सिलॉन not है, इनका मल्टीप्लाई हो गया है ना। और जब मल्टीप्लाई हो गया तो अब क्या करेंगे हम लोग, एप्सिलॉन not की वैल्यू लिखने से पहले आप क्या लिखेंगे, फाई ई की वैल्यू कितना है, माइनस दो हज़ार। एप्सिलॉन not की वैल्यू हमने बताया था eight point nine into ten to the power minus twelve दिया हुआ है। अब आप इसी का क्या करा लीजिए, गुणा करा लीजिए, और जैसे गुणा करा देंगे आपका आंसर आपके पास आ जाएगा। तो चलिए गुणा करते हैं, देखते हैं क्या आता है। जैसे ही आप लोग गुणा कराएंगे तो इसका आ जाएगा वन पॉइंट सेवन एट। गुणा भाग आप लोग अपने से करते रह करते रहा करिए, इतना आप लोगों को आता है, ठीक है। और जैसे इतना गुणा करा लेंगे इसमें, तो गुणा कराने के बाद आप क्या करेंगे, आप देखेंगे पावर कहाँ जा रही कितना, इसको एट लिख लीजिएगा, ठीक। ऐसे आप इसको आसानी से हल कर लोगे, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा यहाँ से। आप देखिए यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आप कुछ मत करिए, ये जो लिखा हुआ है जैसे दस की घात तीन है, तो आप इसे चाहे रफली समझ लें, यहाँ पर ये ऐसे लिख सकते हैं दो गुणे दस की घात कितना है, ये एक दो तीन, तीन लिख दीजिए, ये आठ दशमलव नौ है गुणे दस की घात बारह है, वो भी माइनस में, तो बारह में से तीन घटाओगे कितना बचेगा, नौ हो जाएगा पावर में, ठीक है। और इसका जब गुणा कराओगे तो पॉइंट यहाँ है, जब इधर गया तो एक क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इस तरीके से क्या हो जाता है, हल हो जाता है। बात क्लियर हो गई। अब ऐसे ही आप लोग हल करिए इसको, और इसमें इसी तरीके से इसको पूरा सॉल्व किया जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या दिया हुआ था इसमें, पैंतालीस सौ फ्लक्स रेखाएं दी हुई थी, और उसके बाद आप क्या देख रहे हैं इसमें यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया हुआ है, 4500 फ्लक्स रेखाएं किसी निश्चित आयतन के क्षेत्र के भीतर जा रही हैं तथा 2500 फ्लक्स रेखाएं उस क्षेत्र से बाहर निकल रही हैं, उस क्षेत्र के भीतर कितना आवेश है आपसे ये पूछा जा रहा है। ठीक है, थोड़ा सा कैमरे में सेटिंग में थोड़ा सा प्रॉब्लम आई थी, उसके लिए क्षमा चाहते हैं। एक बार हम लोग दोबारा देख लेते हैं इसी क्वेश्चन को। ठीक है, और ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2017 में बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है। विद्यार्थियों एक बार इस क्वेश्चन पर नज़र डालिए आप लोग। लिखा हुआ है 4500 फ्लक्स रेखाएं किसी निश्चित आयतन के क्षेत्र के भीतर जा रही हैं तथा 2500 फ्लक्स रेखाएं उस क्षेत्र से बाहर निकल रही हैं, तो उस क्षेत्र के भीतर कितना आवेश है। आपको आवेश की गणना करना है। आवेश की गणना करने के लिए सबसे पहले हमें क्या पता होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए वैद्युत फ्लक्स। और वैद्युत फ्लक्स पता करना है हमें, तो हम देख रहे हैं कि उस क्षेत्र से कितना बाहर निकल रहा है फ्लक्स, तो 2500 और अंदर कितना प्रवेश कर रहा है, तो 4500, 2500 से 4500 जब माइनस करेंगे तो बचेगा माइनस दो हज़ार। इस तरीके से हम गास की प्रमेय का भी यूज करेंगे। और गास के प्रमेय में क्या होता है, गास के प्रमेय आप लोग जानते हैं phi E equal Q upon epsilon naught होता है। हमें फाई ई का काम नहीं है, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है क्यू। तो आप क्या करेंगे, क्यू को यहाँ लिखेंगे और इन दोनों का मल्टीप्लाई करा देंगे। तो जैसे मल्टीप्लाई करेंगे कराएंगे तो फाई ई और एप्सिलॉन नॉट एक साथ आ जाएंगे। और उसके बाद आपको पता है फाई ई की वैल्यू आपको दिया हुआ है माइनस दो हज़ार और एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू आपको दिया रहेगा क्वेश्चन में, आपको इसे रटना नहीं है। ठीक है, कितना 8.9 point nine into ten to the power minus nineteen coulomb. यहाँ से इसे जब हम सॉल्व करते हैं तो आ जाता है Q, Q equal one point seven eight into ten to the power minus eight और मात्रक लिख लीजिएगा कूलाम। इस तरीके से क्या हो जाता है, हल हो जाता है। तो न्यूमेरिकल एक भी कठिन नहीं लगेगा। आप क्या करिएगा, जैसे हम बता रहे हैं तो आप पहले देखा मत करिए इसका सॉल्व, पहले आप क्वेश्चन पढ़ लिया करिए। क्वेश्चन पढ़ने के बाद एक बार और क्वेश्चन को पढ़ा करिए, थोड़ा सा क्लियरिटी आए, फिर देखिए कि आपको दिया क्या क्या है, फिर पूछ क्या रहा है, फिर उसके अकॉर्डिंग आप इसमें फार्मूला अप्लाई करें और सावधानी पूर्वक इसमें अपना कैलकुलेशन करें, आंसर आ जाएगा। घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। ठीक है, एक जब नहीं आए तब आप देखा करिए पूरा सॉल्व, एक बार में ना आए दोबारा देखा करिए सॉल्व, और फिर भी ना आए तो आप कमेंट करिए और बताइए सर यहाँ नहीं आया मुझे, तो मैं आपको दोबारा वो चीज़ बता करके तब अगले लेक्चर की चर्चा करूँगा। ठीक है, इस तरीके से क्लासेज लगातार कंटिन्यू चलती रहेंगी, आपको हम थ्योरी बताते रहेंगे, न्यूमेरिकल भी लगातार बताते रहेंगे, कोई समस्या आपको नहीं उत्पन्न होने वाली है। तो आज की क्लास बस इतना ही है, बाकी कल आप लोगों से मिलते हैं फिर इसी टाइम पर। Thank you, bye.